सिर्फ पढ़ाई ही आपको सफल नहीं बना सकती, लगन, मेहनत और सही दिशा से चलने की क्षमता भी ज़रूरी है। वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Online Study Point में। और आज है 9 नवंबर। आज हम देखेंगे 9 नवंबर के महत्वपूर्ण Current Affairs प्रश्नों को। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए ताकि हमारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। आज का पहला सवाल है, हाल ही में किसे 19वें कलाकार पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, अपोलिनारिस डिसूजा को। दोस्तों, कोंकणी गायक संगीतकार अपोलिनारिस डिसूजा को कलाकार पुरस्कार से सम्मानित कर दिया गया है। ये हैं डिसूजा, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। मंगलुरु के मांड शोभन के सहयोग से कुंडापुरा के कारवाल्हो परिवार द्वारा आयोजित प्रतिष्ठित कलाकार पुरस्कार के 19वें संस्करण का पुरस्कार प्रमुख कोंकणी गायक, गीतकार और संगीतकार अपोलिनारिस डिसूजा को दिया गया है। यह पुरस्कार समारोह 5 नवंबर 2023 को कलागन मंगलुरु में आयोजित एक सार्वजनिक कार्यक्रम के दौरान किया गया था। तो दोस्तों, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा, ये 19वां कलाकार पुरस्कार किसे दिया गया है? अपोलिनारिस डिसूजा को, जो कि कोंकणी गायक, गीतकार और संगीतकार भी हैं। अब देख लेते हैं 2023 में दिए गए कुछ अन्य प्रमुख पुरस्कारों को जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्व रखते हैं। पहला उद्योग रत्न अवार्ड 2023 का खिताब किसे दिया गया है? रतन टाटा को। मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता 2023 किसने जीता था? तो यह जीता था यूएसए की आर गैब्रियल ने। दोस्तों, आर गैब्रियल ने, जो कि यूएसए से बिलोंग करती हैं, ये 2023 में मिस यूनिवर्स बन गई हैं। फिजी का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसे दिया गया है? नरेंद्र मोदी को। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023 किसे दिया गया है? आशा भोसले को। तो इन पुरस्कारों को आप लोग याद रखिएगा, इन्हें नोट डाउन करके इनका बार-बार रिवीजन करते रहिए। नेक्स्ट है, हाल ही में आयोजित हो रहे राष्ट्रीय खेलों में 200 पदकों का आंकड़ा पार करने वाली पहली टीम कौन बन गई है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, महाराष्ट्र राज्य। महाराष्ट्र ने अब तक 70 स्वर्ण सहित 203 पदक जीत लिए हैं। सर्विसेज स्पोर्ट कंट्रोल बोर्ड ने भी 55 स्वर्ण पदकों सहित कुल 112 पदकों के साथ पदक तालिका में अपना दूसरा स्थान जारी रखा है, जबकि हरियाणा 50 स्वर्ण पदक सहित कुल 145 पदकों के साथ तीसरे स्थान पर रहा है। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल कहाँ आयोजित किए जा रहे हैं दोस्तों? तो यह गोवा में आयोजित किए जा रहे हैं, जिसमें अब तक महाराष्ट्र ने 70 स्वर्ण सहित 203 पदक जीत लिए हैं और ये पहले स्थान पर रहा है। तो इसे आप लोग ध्यान रखिए। बात करें महाराष्ट्र की तो इसकी राजधानी है मुंबई, मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे, राज्यपाल हैं रमेश बैस और लोकसभा सीट है यहाँ से 48, राज्यसभा सीट है यहाँ से 19। तो इन तथ्यों को भी आप लोग ध्यान रखिएगा, यहाँ से भी कभी भी प्रश्न पूछा जा सकता है।
अब देख लेते हैं 2023 में दिए गए कुछ अन्य प्रमुख खेल पुरस्कारों को, जो कि आपके एग्जाम में अक्सर आते हैं। शतरंज विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? मैग्नस कार्लसन ने। लॉरेंस स्पोर्ट्समैन 2023 का खिताब किसने जीत लिया है? लियोनल मेसी ने। यूएस ओपन 2023 का खिताब किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने। और एशियाई खेल 2023 में भारत ने टोटल कितने मेडल जीते हैं? तो यह जीते हैं 107 मेडल। और इसमें मैं आपको बता दूं कि 107 में 28 गोल्ड, 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज मेडल भारत ने जीते हैं। और एशियन गेम्स आयोजित कहाँ गया है, कहाँ किया गया है दोस्तों इस वर्ष? तो यह चाइना में आयोजित किया गया था, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में विश्व रेडियोग्राफी दिवस 2023 कब मनाया गया? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 8 नवंबर को। स्वास्थ्य देखभाल प्रणाली में रेडियोलॉजी के महत्व पर जोर देने के लिए विश्व रेडियोग्राफी दिवस का स्वास्थ्य अभियान 8 नवंबर को दुनिया भर में मनाया जाता है। विश्व रेडियोग्राफी दिवस 2023 की थीम क्या थी दोस्तों? तो इस बार इसकी थीम थी सेलिब्रेटिंग पेशेंट सेफ्टी। यह विशेष दिन अठारह सौ पंचानबे में विल्हम कॉनराड रोएंटजन द्वारा एक्स विकिरण की खोज की याद दिलाता है और इसी कारण इस दिन को विश्व रेडियोग्राफी दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। अब देख 23 नवंबर माह में मनाए जाने वाले कुछ अन्य प्रमुख दिवसों को। 16 नवंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय प्रेस दिवस, 17 नवंबर को मनाया जाता है विश्व छात्र दिवस और 18 नवंबर को मनाया जाता है विश्व वयस्क दिवस, 19 नवंबर को मनाया जाता है विश्व नागरिक दिवस। अगला सवाल है, किस संस्था ने 2024 एशिया प्रशांत मानव विकास रिपोर्ट जारी की है? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी यूएनडीपी ने। दोस्तों यूएनडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, और इसी के द्वारा 2024 एशिया प्रशांत मानव विकास रिपोर्ट जारी कर दी गई है। हाल ही में 2024 एशिया प्रशांत मानव विकास रिपोर्ट यूएनडीपी द्वारा जारी की गई। इस रिपोर्ट के अनुसार 2015-16 और 2019 से 21 के बीच बहुआयामी गरीबी में रहने वाली आबादी का हिस्सा 25 से गिरकर 15% हो गई है। इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि भारत उच्च आय और धन असमानता वाले शीर्ष देशों के रूप में उभर रहा है। तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। यूएनडीपी एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो मानव विकास रिपोर्ट संबंधी कार्यों को देखती है और बताती है कि लोगों के बीच में उच्च आय और निम्न आय के बीच में कितनी ज़्यादा असमानता है और समानता है। बात करें यूएनडीपी की तो मैंने आपको बताया कि फुल फॉर्म इसका होता है यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। इसकी स्थापना हुई थी 22 नवंबर 1965 को। प्रमुख हैं इसके यानी चीफ हैं अचीम स्टेनर और मुख्यालय इसका कहाँ है दोस्तों? तो इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क सिटी में यानी अमेरिका में। तो इसे आप लोग जरूर याद रखिएगा। यूएनडीपी के बारे में, इनके मुख्यालय के बारे में या इनकी स्थापना के बारे में, फुल फॉर्म के बारे में अक्सर पूछा जाता है। तो ये इंटरनेशनल के रूप में भी, ऑर्गेनाइजेशन के इंफॉर्मेशन के रूप में भी बहुत महत्व रखता है।
अगला सवाल है, एक माह में 16 मिलियन मीट्रिक टन कार्गो संभालने वाला देश का पहला बंदरगाह कौन सा बन गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मुंद्रा बंदरगाह। गुजरात का मुंद्रा बंदरगाह अक्टूबर 2023 में एक महीने में 16 मिलियन मीट्रिक टन कार्गो संभालने वाला देश का पहला बंदरगाह बन गया है। यह भारत में किसी भी बंदरगाह द्वारा संचालित अब तक की सबसे अधिक मात्रा थी। मुंद्रा पोर्ट का स्वामित्व अडानी समूह के पास है और यह Adani ports and special economic zone का प्रमुख है। इसकी प्रतिवर्ष 338 एमएमटी कार्गो को संभालने की क्षमता है, जो भारत के सभी परिचालन बंदरगाहों में सबसे बड़ा है। तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि देश का पहला बंदरगाह ऐसा बना है जो 16 मिलियन मीट्रिक टन कार्गो संभालने वाला बन गया है। तो यह कौन सा है? गुजरात का मुंद्रा बंदरगाह। बात करें गुजरात राज्य की तो इसकी राजधानी है गांधीनगर, मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र पटेल, राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत, लोकसभा सीट है यहाँ से 26 और राज्यसभा सीट है यहाँ से 11। नेक्स्ट है नेशनल कोऑपरेटिव ऑर्गेनिक्स लिमिटेड के भारत ऑर्गेनिक्स ब्रांड को किसने लॉन्च किया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, अमित शाह ने। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने नवनिर्मित नेशनल कोऑपरेटिव ऑर्गेनिक्स लिमिटेड के भारत ऑर्गेनिक्स ब्रांड लॉन्च किया है। उन्होंने कहा कि यह भारत और विदेशों में सबसे भरोसेमंद ब्रांड बनकर उभरेगा और एनसीओएल का लोगो, वेबसाइट और ब्रोशर भी अमित शाह के द्वारा लॉन्च किया गया है। उन्होंने पांच सहकारी समितियों को एनसीओएल सदस्यता प्रमाण पत्र भी प्रदान किए हैं। दोस्तों ये हैं हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी, जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे। अगला सवाल है, कृषि एवं किसान कल्याण विभाग ने किसके साथ मिलकर कृषि 24/7 प्लेटफॉर्म को विकसित किया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, वाधवानी इंस्टीट्यूट। कृषि एवं किसान कल्याण विभाग ने Wadhwani institute for artificial intelligence के साथ मिलकर कृषि 24/7 प्लेटफॉर्म को विकसित किया है। यह गूगल डॉट ऑर्गेनाइजेशन की सहायता से चलने वाला स्वचालित पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म है। यह प्लेटफॉर्म कई भाषाओं में समाचार लेखों को स्कैन करता है और उनका अंग्रेजी में अनुवाद भी करता है। तो इसे आप लोग पढ़ लीजिए एक बार और इसे ध्यान में रखिएगा, हो सकता है कभी भी पूछ लिया जाए। अब देख लेते हैं 2023 में लॉन्च किए गए कुछ अन्य प्रमुख ऐप्स एवं पोर्टल्स को। उद्गम पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। और दोस्तों इस पोर्टल को क्यों लॉन्च किया गया था, मैंने आपको पहले की वीडियोस में भी बताया है कि आरबीआई ने लोगों को एक ही स्थान पर विभिन्न बैंकों में उनकी लावारिस जमाओं की खोज करने में मदद करने और इसे आसान बनाने के लिए यह पोर्टल लॉन्च किया है। तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा, उद्गम पोर्टल इसीलिए इसका नाम रखा गया है कि जो लोगों की ऐसी जमा पूंजी है जिनके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है, जो लावारिस हो चुकी हैं, तो उनका उद्गम कहाँ से हुआ, ओरिजिन कहाँ से हुआ, यही पता लगाने के लिए आरबीआई ने इस पोर्टल को लॉन्च किया है।
नेक्स्ट है सुस्वागतम पोर्टल। यह किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और इसे क्यों लॉन्च किया गया है, इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? तो यह यह भारत के सुप्रीम कोर्ट के द्वारा विजिटर्स को ऑफिशियली एंट्री या मामले से संबंधित उद्देश्यों के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में या उनका दौरा करने के लिए आवश्यक ऑनलाइन ई पास प्राप्त करने की एक सहज और सरल प्रक्रिया की सुविधा प्रदान करने के लिए यह पोर्टल लॉन्च किया है, ताकि उन्हें मैनुअली परमिशन लेने में ज़्यादा दिक्कतों का सामना ना करना पड़े, बल्कि वो इलेक्ट्रॉनिक पास लेकर भी सुप्रीम कोर्ट का दौरा कर पाएँ, वहाँ पर एंट्री कर पाएँ। नेक्स्ट है उल्लास ऐप। दोस्तों उल्लास ऐप लॉन्च किया गया था शिक्षा मंत्रालय के द्वारा और इसका उद्देश्य क्या था? यह ऐप पूरे देश में वयस्क शिक्षा और साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए प्रतिबद्ध है। इसका उद्देश्य 15 वर्ष और उससे अधिक आयु के नागरिकों को बुनियादी शिक्षा, डिजिटल साक्षरता, वित्तीय साक्षरता और महत्वपूर्ण जीवन कौशल प्रदान करने का है। तो इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ये भी बेहद महत्वपूर्ण है। मोबाइल दोस्त ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया या कहाँ से संबंधित है? तो यह जम्मू कश्मीर के से संबंधित है। मोबाइल दोस्त ऐप डब्ल्यू एच ओ, बेसिकली ये डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जम्मू कश्मीर में लॉन्च किया गया था। यह नागरिक केंद्रित सेवाओं के मोबाइल आधारित वितरण के लिए सरकार का एक प्रभावी कदम है। इस ऐप ने लॉन्च के करने के साथ ही जम्मू कश्मीर में डिजिटल रूप से सशक्त बना दिया गया है। इसके माध्यम से प्रशासन अपने निवासियों को निर्बाध सेवाएँ प्रदान करने, सुलभता, गतिशीलता, पारदर्शिता और शासन में दक्षता को बढ़ावा देने के लिए प्रतिबद्ध है। तो इन प्रमुख ऐप्स एवं पोर्टल्स को दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा, ये चारों पोर्टल और ऐप सभी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज़्यादा महत्व के हैं और इनसे आपके एग्जाम में ज़रूर प्रश्न बनेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं किस राज्य सरकार ने हाल ही में प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू करने का आदेश जारी किया है। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी तमिलनाडु। दोस्तों आपको बता दें कि 2019 में सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा नमामि गंगे अभियान के साथ ही प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू किया गया था और इसी अनुक्रम में अब तमिलनाडु राज्य ने भी प्रोजेक्ट डॉल्फिन को जमीनी स्तर पर लागू करने के लिए इसे लॉन्च किया है, तमिलनाडु में लागू कर दिया है। हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने भारत सरकार के वन्यजीव आवास कार्यक्रम के एकीकृत विकास के तहत प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू करने का आदेश जारी कर दिया। इसे 2023-24 के दौरान आठ दशमलव एक तीन करोड़ रुपए की लागत से लागू किया जाएगा और इसके तहत 60% राशि केंद्र सरकार देगी, वहीं शेष लागत राज्य सरकार वहन करेगी। तो दोस्तों इस प्रोजेक्ट डॉल्फिन का उद्देश्य क्या है, आपको बता दें कि इसका उद्देश्य है समुद्री स्तनधारी जो विलुप्त हो रही प्रजातियां हैं डॉल्फिन की, उन्हें बचाने का, उन्हें संरक्षित करने का और उन्हें प्रिजर्व करने का इसका उद्देश्य है। इसी कारण तमिलनाडु में भी अब केंद्रीय सरकार के द्वारा चलाई गई योजना के लिए तमिलनाडु सरकार ने भी अब प्रोजेक्ट डॉल्फिन को जमीनी स्तर पर लागू कर दिया है। बात करें तमिलनाडु की तो इसकी राजधानी है चेन्नई, मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन, राज्यपाल हैं आर एन रवि, लोकसभा सीट है यहाँ से 29 और राज्यसभा सीट है यहाँ से 18।
नेक्स्ट है, वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? इसका सही जवाब है option D, Glenn Maxwell. Australia के allrounder Glenn Maxwell one day विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। अफगानिस्तान के खिलाफ खेले गए एक मैच में मैक्सवेल ने यह उपलब्धि हासिल कर ली। मैक्सवेल का 201 का स्कोर वनडे की दूसरी पारी में किसी भी बल्लेबाज द्वारा बनाया गया उच्चतम स्कोर भी है। मैक्सवेल पुरुष वनडे क्रिकेट में दोहरा शतक बनाने वाले पहले गैर सलामी बल्लेबाज भी बन गए हैं। और दोस्तों, ये हैं ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर ग्लेन मैक्सवेल, तो इन्हें आप लोग ध्यान रखिएगा। क्रिकेट से रिलेटेड ये सारे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्व रखते हैं। बात करें ऑस्ट्रेलिया की तो इसकी राजधानी है कैनबरा, मोनार्च है चार्ल्स तृतीय, प्रधानमंत्री हैं एंथनी अल्बनीज और मुद्रा है यहाँ की ऑस्ट्रेलियन डॉलर। आज का आखिरी सवाल है, लॉन टेनिस में किस खिलाड़ी ने पेरिस मास्टर्स का खिताब अपने नाम कर लिया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, नोवाक जोकोविच। ये है नोवाक जोकोविच, जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे। स्टार टेनिस खिलाड़ी सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने सातवीं बार पेरिस मास्टर्स का खिताब अपने नाम कर लिया है। फाइनल में उन्होंने ग्रिगोर दिमित्रोव को हरा दिया और 36 वर्षीय जोकोविच ने टूर्नामेंट के सबसे उम्रदराज चैंपियन के रूप में अपने ही रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया है। जोकोविच का यह चालीसवां मास्टर्स 1000 खिताब था। तो दोस्तों, स्टार, स्टार खिलाड़ी सर्बिया के नोवाक जोकोविच काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं, तो इनके बारे में जितने भी रिकॉर्ड्स बनते हैं ये अपने ही रिकॉर्ड्स को तोड़ते भी रहते हैं, इसलिए इनके बारे में तथ्यों को अक्सर पूछा जाता है, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। अब देख लेते हैं 8 नवंबर के ऑलराउंडर रिवीजन को फटाफट। हाल ही में कौन दुनिया के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख बन गई हैं? शेख हसीना। हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पंचानबेवां सदस्य बन गया है? चिली। हाल ही में शिशु संरक्षण दिवस कब मनाया गया? 7 नवंबर को। हाल ही में किस राज्य को ग्लोबल रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड 2023 प्राप्त हुआ है? केरल को। हाल ही में किसने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का खिताब किस टीम ने जीता है? पंजाब ने। दोस्तों, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का खिताब किस खेल से संबंधित है। हाल ही में किसने सातवां पेरिस मास्टर्स खिताब 2023 जीत लिया है? नोवाक जोकोविच। हाल ही में वेस्टइंडीज के किस खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है? सुनील नरेन ने। दूसरे वर्ल्ड लोकल प्रोडक्शन फोरम का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? हेग में। बाल विज्ञान महोत्सव का उद्घाटन किसने किया है? डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। विश्व क्रिकेट इतिहास में टाइम आउट होने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? एंजेलो मैथ्यूज। तो दोस्तों, ये थे हमारे आठ ऑलराउंडर रिवीजन current affairs. और अब देख लेते हैं आज के प्रश्न को। हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पंचानबेवां सदस्य कौन सा देश बन गया है? तो दोस्तों ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना सही जवाब कमेंट सेक्शन में भेजते रहिए। और अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करवाते रहें और अपना प्यार हमें यूं ही भेजते रहें ताकि हम आपके लिए रोज़ नए नए अच्छे अच्छे कंटेंट्स, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को वीडियो के माध्यम से अपलोड करते रहें। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक थी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।